बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम घर पर ही चॉकलेट बिस्किट बनाएंगे, बिल्कुल खस्ता bakery style. आप इसको बनाकर एक बार रख लें और पूरा महीना एंजॉय करें। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे हाफ कप ऑयल या घी का इस्तेमाल करेंगे और 1 कप इसमें चीनी ऐड करेंगे, पिसी हुई चीनी इसमें डालेंगे। अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। फ्लफ़ी होने तक हमने इसको बीट करना है। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफ़ी हो जाएगा और कलर भी इसका वाइट हो जाएगा। फिर हमने इसके अंदर एक अंडा ऐड करना है। फिर इसके अंदर 1 टेबल स्पून या 1 टीस्पून जितना भी आपको पसंद हो वनीला एसेंस ऐड करेंगे, अंडे की स्मेल ख़त्म करने के लिए और बिस्किट में से अच्छी सी खुशबू आने के लिए। अच्छे तरीके से इसको बीट कर लेंगे। जब अंडा अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए, मैदा ऐड करेंगे। 2 कप के करीब हमने इसके अंदर मैदा ऐड करना है और साथ ही हम इसके अंदर 1 टेबल स्पून बेकिंग पाउडर add कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथ की मदद से आप इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। जिस तरीके से हम आटा गूंदते हैं वैसे ही इसकी डो हमने बना लेनी है। बस अच्छी तरीके से सारी चीज़ें इसके अंदर मिक्स हो जाए तब तक हमें इसको गूंद लेना है। आप चाहें तो इसको 10 से 15 मिनट तक रेस्ट भी दे सकते हैं। अब हम इस डो के 2 पार्ट कर लेंगे। एक में हमने कोको पाउडर ऐड करना है, 1 टेबल स्पून के करीब इसके अंदर कोको पाउडर ऐड कर दें और थोड़ा सा इसमें दूध ऐड करेंगे ताकि कोको पाउडर अच्छे तरीके से इसमें मिक्स हो जाए और दोनों डो का टेक्सचर जो है ना वो एक जैसा ही रहे। तो तकरीबन 1 टेबल स्पून आप इसमें मिल्क ऐड करके अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लें। ये देखिए बहुत अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया। अब हम इन दोनों बॉल्स को लेंगे और इनकी छोटे छोटी बॉल्स बना लेंगे। इक्वल पार्ट्स में हमने इनको डिवाइड कर लिए। अब हम एक एक को उठाते जाएंगे और अच्छे तरीके से इसको गोलाई में घुमाते हुए इसकी छोटी सी बॉल रेडी कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपने इसकी बॉल्स बनाते जाना है। सारी बॉल्स रेडी हैं। अब आपने क्या करना है कि एक बॉल आपने कोको पाउडर वाली लेनी है, डार्क वाली, और एक लाइट वाली। इस तरीके से आपने इसका फूल सा बना लेना है और इसको अंदर की तरफ आपने दबाते हुए और बिल्कुल रोटी की तरह जिस तरह हम पेड़ा बनाते हैं आपने इसको इस तरीके से आपने बना लेना है। बहुत ईजीली ये बन जाता है। देखिए बहुत अच्छा सा बिस्किट हमारा रेडी है। देखिए इसी तरीके से आप चाहें तो 3 वाला बना लें या 2 वाला बना लें, जितना बड़ा आप बिस्किट बनाना चाहते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम एक 3 वाला भी बनाकर देख लेते हैं। अंदर को आपने इसको प्रेस करते जाना है, ये साथ जो है ना वो जुड़ जाएंगे। फिर आपने इसको जैसे हम पेड़े को शेप देते हैं बिल्कुल इसी तरीके से आपने इसको दे देनी है।
और इजीली ये जो बिस्किट बनकर रेडी हो जाएगा। बिल्कुल भी इसमें टाइम नहीं लगता और देर नहीं लगती और बहुत ईजीली बन जाते हैं। सारे बिस्किट हमने रेडी कर लिए हैं और इसको बेकिंग ट्रे के ऊपर हमने शिफ्ट कर दिया है। नीचे आप बटर पेपर ऐड कर लें या घर में मौजूद कोई भी कागज़ नीचे रख के उसके ऊपर ऑयलिंग करके फिर आपने सारे बिस्किट इस पर शिफ्ट कर देने हैं। पतीले में हम इसको बेक करेंगे। प्री हीट आपने कर लेना पतीले को 10 से 15 मिनट। बिल्कुल ही लो फ्लेम के ऊपर इसको 30 टू 40 मिनट तक हमने बेक कर लेना है। देखिए बिस्किट बिल्कुल रेडी हैं, बहुत अच्छे से बेक हो गए हैं। एक बार बनाकर आप इस बिस्कुट को रख लें, फिर बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं और जब भी मेहमान आए तो आप उनको चाय के साथ सर्व कर सकते हैं। टेस्ट बिल्कुल बाज़ार जैसा है, तो आप इस रेसिपी को ट्राई करें और अपना फीडबैक दीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को Subscribe कर लें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।